हम mecanical ventilator के उपर डिस्कस करेंगे mechanical ventilator fundamental का एक अच्छा topic होता है और mechanical ventilator को एफ़न एर्वे जो पेहली बात अपने अश्मिẫn केर अंदर भी पढ़ते हैं एर्वेर ठीक सरकुलेशन तो पहलं सबते हैं ट्वली दो टाया see अगर पेशन खुद एफर्ट से नहीं ले पा रहा है तो उसका एरवे को मेनेजमेंट करना बहुत ही इंपोर्टेंट होता है तो एरवे मेनेजमेंट के लिए आपन बहुत साथ चीज़े यूज करते हैं उसके अंदर एक मेकनिकल वेंटिलेटर भी होता है तो मेकनिकल वेंटिलेटर डिवाइस टू मेंटें एरवे वेंटिलेशन एंड ऑक्शिज़ेनेशन अगर पेशन ब्रीत नहीं ले पा रहा है तो उसको आटीपेशिल ब्रीत देने के लिए अपन जो इस्टुमेंट यूज करते हैं अपन जो मशीन यूज करते हैं उसको भी आप सभी जानते हैं कि अपना इंट्राथौश प्रेसर जो होता है में लंक्स प्रेसर होता है वह निगेटिभ प्रेषर होता है और label के बाहर पॉजुटीव प्रेशन होता बॉजुटीव प्रेशना फैसे ब मैंनेगेटिव तो किया करते हैं इक behaviour ते cut Perfect उपीस् resolve देते हैं तो यह डिलेटर है वी दो टाइप जैसे होते हैं दो तैप होते हैं पोysis इन्टि बेड़ेक्टर और नेगेटिव प्रिशर बैंटी लेटर पो जिर पाओ अब बाट करतें हैं नेगेटिव प्रिशर देलेटर की तो नेगेटिव प्रेशर जो वेंटिलेटर है वो क्या उसके अंदर क्या होता है कि क्रिएट नेगेटिव प्रेशर चेमबर अराउंड दे चेस्ट क्या किया जाता है कि चेस्ट के चारों तरफ एक नेगेटिव प्रेशर क्रेट किया जाता है और अपना जो डिक्रीज इंट्र orth visão को obecités時 क्या होगा वह ही तो अलाव फोर पैसिव इनलिएशन जिससे explain क्या होगा-पैस एक पैसिवली मत्वली मतलई हो आठीविश फेशन के नाजिया जाएगा तो यह करेट करना होता है तो इसके लिए क्या करते हैं पैसे प्रेश को एक Neil और प्लास्टिक का प्लास्टिक वो लगा कर देते हैं चेस्ट को चारा तरब से और उसके अंदर नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर अपन यूज करते हैं पोजिटीव प्रेशर वेंटिलेशन के अंदर कि अगर बात करें तो यह थ्री टाइप्स के होते हैं पेला प्रेशर साइकल तूसरा वोल्यम साइकल और तीसरा जो होता है वो होता है टाइम साइकल ठी case time cycle volume pressure cycle का अंधर क्या होता है कि जो डेलिवर से और volume of gas with positive pressure during inspiration volume of gas को deliver करना है कि इसके साथ एक pressure के साथ तो और कैसा के लाएगा pressure cycle देलिवर कर रहा है pressure के साथ तो अपन क्या करेंगे एक pressure करकर उस प्रेसर के साथ उस गेस गा साइकल अगर वोलियून को साइकल करकर जैसे कि टाइडल वोलियूrico 500 Ele Ryaz है ठीक है तो उस टाइडल वेलियूम को 500 ही पेशेंट को दे तो उसको क्या कहाएंगे अपन वॉल्यूम साइकल तो डेलिवर है प्रीज टाइडल वॉल्यूम ऑफ इंस्पायर गेज रिगार्लेस और प्रेशर मॉस्ट कॉमन तो मॉस्ट कॉमन उसका करते हैं वॉल्यूम है तो इसमें टाइम फिक्स कर देते हैं कि एक मिनट वोल्यूम ऑब गेस फोर इंस पिरिटन माइं इंस प्रेशेंट बेना है कितनी रेट को देनी है के कहला थी time cycle not transiently used for adults यह बच्चों के अंदर सबसे ज्यादा कुण सा ventilator time cycle ventilator use के जाता है और adults के अंदर जो used के जाता है ज्यदा थर अपन volume cycle time cycle adult के अंदर ज्यादा यूज नहीं किया जाता है कि adults के अलग होती बच्चों में सबसीजदा जो काडिया और टेखिपनिया डिए टेखिपनिया जो होता है बच्चों की जो बीओ बहुत जबाना होती है तो बीओ को अपन कंट्रोल करने के लिए अगर बिच्चा पहले से ज्यादा ले रहा है और अपन हर ब्रीट में वॉल्यूम 500 देना की को सब्सक्राइब बच्चों के लिए जैसे 200 चाहिए तो वोल्यूम बहुत ज्यादा उसके पास देलिए तो वॉल्यूम साइकल बच्चों में कि प्रोब्लम में होता था 60-70 के आज पास उसकी चाहित है तो यह तीन टाइम के हो गया प्रेशर साइकल वेंटिलेटर वोल्यूम साइकल वेंटिलेटर और टाइम साइकल अब इसके इन वेंटिलेटर इस पॉजिटी प्रेसर के अंदर बहुत सारे मोड्स होते हैं उन mandatory ventilation इसमें क्या होता है specific volume and rate of gas is delivered specific volume of the 500 total volume or rate of gas delivered with no trigger of machine by the client मतब इसमें client कोई भी trigger नहीं करना चाहिए मतब जो person है वो बिल्कुल ब्रीथ नहीं ले रहा है और उसमें बिल्कुल ब्रीथ लहीं लेना चाहिए patient सांत होना चाहिए patient का कोई भी resistance नहीं होना चाहिए ऐसी condition है या तो पूरी condition है या फिर पेशन को अपन डॉक्टर्स को अगर उसको स्ट्रेन नहीं कराना है उसको एफर्ट नहीं करवाना है और अपने को oxygen मेंटेन करना बहुत ज़्यादा उसको कमी हो गई है तो रीकवर करना है तो ऐसी condition में अपन क्या यूज़ करता है control mandatory ventilation और उसके अंदर fix volume of title volume और उसकी rate को क्या करते है fix करकर उसके according उसके अंदर patient को deliver तो इसमें सबसे best requirement क्या होती है अगर थोड़ा पूद कर रहा है तो उसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा medication may be administered to decrease client respiratory response को decrease करने के लिए क्या करना है कोई भी medicine है जैसे कि muscle relaxation हो गया pancronium हो गया एक ट्रोकुरियम हो गया रोकुरोणियम हो गया यह अपने इसमें यूज करके मॉर्फिन हो गया यह करके patient की muscles को क्या किया जाता है रिलक्स कर दे जाता है जिससे को machine को को कोई भी resistance ना हो और जो अपने को requirement है उस requirement में अपने उसके management कर सकते हैं जैसे कि patient को headache वाला head injury वाला आया ठीक है head injury वाला patient है तो उस वाले condition में क्या होगा अगर patient ज्यादा effort लगाएगा कुछ करेगा तो उसका cardiovascular system दूसरे system पे effect आ जाता है कि stress जब भी होता है आप सब को पता है जब stress होता है है ज्यादा problem हो सकती है वह सरह hormone secretion होता है उससे बहुत ज्यादा problem होती है तो उसको बचाने के लिए stress को कम करने के लिए अपने वेंटिलेटर यूज करते हैं और condition जिए वह पेशेंट बिल्कुल इसमें पूरा हो गया है और ब्रीट लेने की उसमें नहीं है तब भी यूज करते है या फिर अपने को डॉक्टर को यह चाहिए कि पेशेंट को बिल्कुल अपन कोई भी एफट नहीं करवाना है तब अपनी वेंटिलेटर यूज करते हैं अगर जिसमें पेशेंट थोड़ी अपने को अपने को अपने को अपने को फिक्स कर दी लेकिन इसमें वोल्यूम जो डेलिवर होगी वह पेशेंट के अकोडिं होगी पेशेंट इसको trigger करेगा, client inhalation trigger, client का inhalation trigger करेगा machine, machine को to deliver a preset volume, जो अपने value जिसे finded ml title volume set की है, तो वो अपने inhalation पर depend करता है, as a result, the rate may भी vary, जिससे क्या होगा, आप किसी भी rate से ले रहा है, लेकिन जो अपने टाइडल वोलिम है, कि आपने 500 patient को देना है, patient 300 ले रहा है, तो उस उसके according उसको 300 और 200 उसमें मिला के वो क्या करेगा, उसको 500 कर देगा, और उसके through और उसको deliver करेगा, तो इसमें क्या होगा, rate, patient अगर ज्यादा rate है, तो इसमें अलग-अलग rate होगा, अपनी आकर machine will initiate respiration at the preset, tidal volume and rate, तो इसमें अपने को volume का महन इंपोर्टेट होता है, assist control उस करते हैं, जिसको trigger कोन करता है, client trigger करता है, client के according machine क्या करती है, अगर client 300 ml, 300 ml ले पा रहा है, तो इसको 200 ये खुद एड़ करके उसको patient को deliver करता है, तो उसमें जो और इसकी जो patient मान लो टेकिक है, टेकिपनीक है, टेकिपनीक हो रहा है, बहुत ज़्यादा ब्रित फास फास ल इसमें, volume fix कर दिया, rate भी fix कर दिया, अब जितनी टाइडर नहीं ले रहा है, उसको उसमें add किया, और उसको डाल दिया, मतब वो machine उसमें टाल देगी, तो total उसका 500 volume कर देगी, और उसका recording उसमें shift हो जाएगा, next अपन वेंटिलेटर का more जो देखेंगे, उसमें बात करते है intermittent mandatory ventilator, IME, इसमें जो ventilator, intermittent, तो ये भी spontaneous breathing वाले patient के लिए अपन यूस करते हैं, इसके लिए अपन क्या करेंगे, intermittent mandatory ventilator, या pre-determined tidal volume and number of breathe per minute are delivered, इसमें भी fix है, tidal volume और rate को fix कर देता है, client control respiration between mechanical ventilator, ventilation, mechanical ventilation, client control respiration between mechanical ventilation, rate can be gradually reduced as client is weaned from ventilator, rarely used, इसमें क्या होता है, कि अपना जो tidal rate है patient के, इसमें specially जो जियान दिया जाता है, जैसे assist control में तो manly अपन के जियान दिया, volume के अदर rate को, patient अगर टेकिपनिक है, उसमें अपने इसको यूस करते हैं, और इसके tidal volume भी ठीक हो जाएगी, और इसके rate पर बीस पर मिनट इसको लेनी है, तो बीस rate के according इसमें देता है, और number of breathe per minute are delivered, client control respiration between mechanical ventilation, उसका जो breathe का जो control है, को कौन करेगा, आपन machine करेगी, तो इसमें rate क्या होगी, जैसे patient अगर normal हो गया, ठीक है, अब खुद बीस लेने लगया, इसमें rate क्या होने लगी, decrease हो चाहिए, मतलब उने को पता लग जाएगा, patient recover हो रहा है, winning के लिए हो र regulator का mode है, pressure support ventilator, फिर वर्ड से ही समझ में आ रहा, pressure support मतलब इसके आप, थोड़ा सा patient को क्या करना है, थोड़ा सा pressure का support करना है, जो बाहर का जो pressure है, positive pressure है, उसको आप क्या करके रखना है, maintain करके रखना है, और जिससे क्या होगा, patient का जो, जो जितनी टाइडल वोलिम जा रही ह मतलब, patient पूरी टाइडल वोलिम के साथ नहीं ले पा रहा है, तो उस वाली condition में अपन क्या करेंगे, pressure support, यह सारे जो mode अपन बात कर रहे हैं, वो सारे mode, अपन किसी भी time use कर सकते हैं, मैं अपना motto है, fix tidal volume और fix rate को प्रवाइड करना, तो pressure support ventilation, client initial breathe, patient खुद breathe ले रहा है, उसके जो effort है, patient stress ले रहा है, मतलब बहुती बुरी तरह से सांस ले रहा है, distress हो रहा है, respirator distress हो रहा है, तो उसको रिशॉल करने के लिए अपन क्या करेंगा, उसको support कर लेते हैं, वोड़ा सा support कर दिया है, था कि patient उसके distress में जानना जाए, जिसकी वज़े से क्या उसके दू support ventilator मतलब patient को pressure भी सबसके साथ support डालना है, मोड देखेंगे, ventilator के setting में देखेंगे, तो आप अपने को 3-4 चीज़े को set करना होता, pressure set करना होता, tidy volume set करना होता, red set करना होती और expire ratio और inspiration, expire और expire और expire दोनों को open करना, AE ratio, 1 is to 2, 2 is to 1, ऐसा आपने को करना होता है, तो इस इसाफ से आप कर सकते हैं, next अपन देखेंगे, जो है, synchronized intermittent mandatory ventilation, synchronized, intermittent mandatory ventilation, बहुत ही important mode होता है, यह किसी भी condition patient को बहुत अच्छा support करता है, इसके अंदर सब, patient को pressure भी हो जाता है, tidal volume भी हो जाता है, और इसके अंदर rate भी fix होती है, तो यह assist control mode के तरह भी यह भी होता है, synchronized intermittent mandatory ventilator, same as IME intermittent mandatory ventilation, but ventilator breathe are synchronized with client breathe, ventilator जितनी breathe दे रहा है, उसको synchronized किसके साथ होगी, client की जितनी client ले रहा है, उसके साथ वो synchronized होगी, जितनी client को पर पर इसको 20 चाहिए, और अपने 20 करके रखी है, तो patient जितनी ले रहा है, उतने लेगा, जितनी patient नहीं ले पा रहा है, उतना कौन देदेग अब रीत आपका ventilator, जैसे आपको 20 बीच बीच के साथ इसको देना है, ठीक है, patient को 20 बीच की जुरूत है, तो आपने क्या क्या, 20 सेट कर दिया, patient 15 ले रहा है, तो 5 कौन देदेगा ventilator, उसको synchronize को रहा है, तो उसको synchronize करने, patient बीच ले रहा है, लेकिन कम हो रही है, तो patient ventilator क को देदेगा ventilator, और ये winning modes होते है, winning का मतलब होता है, patient को जो intubate हो गया, उसको extubate की और लेके जाना, ठीक है, उसके support को देरे-देरे कम करके, patient को accommodate करके, उसको intubation किया है, उसको extubate में convert करना, उसको अपन बोलते है, वीन करना, नेक होता है, इसके अंदर भी पीप जो यूज अपन करते है, maintain positive pressure at the end of expiration, to keep alveoli open, alveoli जो होती है, अपने smallest unit of lungs की जो यूदी है, उसके तरुप अपना gas का exchange होता है, alveoli के अंदर air constant area, जिसको अपन बोलते है, functional residual capacity, जो अपन ब्रीथ ले, inhale and exhale किया, उसके बीच में जो amount of air, lungs के अंदर रहती है, उसको बोलते है, functional residual capacity, वो उसके अंदर रहती है, वो कहां रहती है, alveoli के अंदर, जिससे alveoli के रहती है, dilate रहती है, और उसी से क्या होता है, gas exchange होने के लिए अपने को पीप बहुत ही जरूरी होता है, तो ventilator में भी एक setting आती है, पीप जो अपने 5-6 के बीच में अपन पीप उसको set करते है जिससे क्या रहती है, कि उसकी alveoli है, वो प्रिशेट रहती है, तो पीप 5-6, जिसका यूज, इस पर बहुत है, तो पीप जितना भी होगा, मतलब आपके alveoli को dilate करके रखेगा, gas exchange को बढ़ाएगा, ठीक है, gas exchange को, अच्छा, percent का CO2 level बहुत ज़्यदा हो रहा है, तो आप करके रखता है, दूसरा winning mode अगर जो बात करेंगे, proportional assist ventilator, proportionally assist, यह भी जो है, पीएवी, proportional assist ventilation, synchronized with, and augment client inspiratory approach, यह भी क्या करता है, एक support का का काम करता है, बहुत कम यूज के जाता है, और यह भी synchronized mode की तरही होता है, उसके साथ पेशन को भी यह एक्टिवेट करता है, नेक्स्ट अपन बात करता है, CBAB, CBAB मतलब होता है, continuous positive airway pressure, continuous positive airway pressure, CBAB, similar to PEEP, but exert positive pressure throughout respirator cycle, यह पूरे respirator cycle में क्या करता है, पीप की तरही काम करता है, similar PEEP की तरही CBAB के अंदर भी अपन पीप होता है, पीप और CBAB दोनों ही same जैसे होता है, similar उसके समान बाता है, बस इसमें यह चीज होता है, यह पूरे respirator cycle के अंदर पुरा support करता है, client must be breathe spontaneously, यह जब यूज करते हैं, जब patient spontaneously breathe कर रहा हो, उसको support करने के लिए, तो जब भी ऐसी spontaneous breathe कर रहा है, तो उस टाइम अपन कोई सा mode यूज करेंगे, CPAP, CPAP के लिए, client must be breathing spontaneously, patient breathe करना ज़रूरी है, use with intubation during winning, patient अगर intubate है, और patient को winning कराना है, patient को extubate करना है, वोस टाइम में अपने इसको use करते हैं, from ventilation, without vision में, और without intubation भी अपने इसको use करते हैं, करना है, अगर मानलो, patient एक दूब साई, बहुत बृत बृत है, और tube डालना बहुत प्रोब्लम में हो रहा है, ठीक है, बहुत ही बार यसा होता है, अमर्जेंसे में, कि patient का बहुत जदा head injury हो रहा है, mouth में injury हो रहा है, थोड़ा सा, और patient मोटा है, obese patient है, तो उस वाले condition में अगर इसको intubate नहीं कर पा रहा है, और directly अपने patient को तो भी वो करना है, मतलब वेंटिलेट करना है, तो अपन क्या करेंगे, सी पेप मॉड उसमें लगाकर एक tight mask, tight fit mask लगाकर patient को क्या कहा जाता है, लगाकर उसमें deliver के जाता है, उसमें कोई भी लिकेस नहीं होना चाहिए, तो ये यूस लीप अपने टेस्ट के लिए भी अपन कर सकते है, हार्ट फेलियर वाले patient के लिए भी अपने इसको तबले कर स स्टार्टिंग में थोड़ा सा aspiration देने के लिए उसको support करने के लिए intubation नहीं हो उससे पहले, तो इसको दोनो intubation से पहले भी यूज करता है, और intubation के end के अंदर भी अपने इसको यूज करता है, तो बहुत important mode हो गया, कि इसको अपन intubation करने से पहले भी यूज करते है, और intubate को win कराने के लिए भी last में अपने कौन सा mode यूज करते है, seat, एक और बजता है, by-level positive airway pressure ventilation mode, by-level मतलब क्या हो गया, मतलब by-level, दोनों टाइम में, inspiration time में भी आपको support करना है, और expiration time में भी आपको support करना है, यह दोनों का support जब करते हैं, उसको by-level को बोलते है, by-level positive airway pressure ventilation mode, मतलब non invasive method to deliver air through nose and mouth, ठीक है, इसमें क्या हो गया, इसमें intubation नहीं करना, पेशन जैसे मैं अपने CPAP के बारे में बात किया, CPAP भी intubation से पहले भी यूज कर सकते है, उसमें उसी के साथ आपन दूसरा एक mode होता है, by-level mode, उसको भी अपन इसमें यूज कर सकते है, पेशन करें, will deliver breath if client rate fall below preset frequency, बहुत ज़्यदा कम हो रही है, तो अपन ये, by-level अपन यूज करता है, और इसको intubation की जड़रत नहीं है, non invasive processor होता है, इसके अदर आई पेप और ही पेप, दोनों inspiration, inspiration की rate अलग होगी, और expiration की rate अलग होगी, मतलब स्टे कराना, oxygen को patient के साथ स्टे कराना इसमें जो patient breathe लेखा है, वो nose और mouth के तरूप, patient के अंदर जाहेगी, इसने intubate नहीं क्या होता है, non energy process है, तो ये हो गई बात अपने intubation की, तो mode के उपर अपन बात करें, तो जो अपने meta था, continuous mandatory ventilation, मतलब continue patient को रिलाक्स करकर, तो वो एक mode होता है, patient जब ज़्यदा serious condition में है, तो यूज़ करते हैं, उसके बाद अपन assist control ventilator, यूज़ करते हैं, intermittent ventilator अपने यूज़ करते हैं, positive pressure ventilator अपने यूज़ करते हैं, तो synchronize positive pressure, CPAP, BIPAP, यह सारे winning modes होता है, winning कराने के लिए, starting में अपन patient को रखेंगे, control mandatory में, उसके बाद आप रख सकते हैं, assist control में भी रख सकते हैं, और intermittent में भी रख सकते हैं, patient अगर अच्छा response दे रहा है, patient का पूरा white-able, hemodynamical stable है, तो अपन उसके mode दीर दीर है, अपन चेंज करते जाते हैं, और उसको winning में लाया जाता है, तो nursing care में सबसे ज़्यादा आपने को ध्यान रखना है, कि maintain ventilator setting and notify respiratory department healthcare provider, कोई भी distress होता है, तो आपको report करना है, doctors को, और ventilator settings जो है, उसको आपको त्यान में रखना है, कि क्या setting है, मानदो कोई भी अगर problem होती है, तो आपको setting पता होनी चाहिए, कि इसको patient को doctor क्या setting करके गया था, तो sort को आपको not भी करना है, और उस setting के साथ अगर patient stress में आ रहा है, तो doctor चाहिए बत करें, maintained sealed system between ventilator and client, client के बीचों sealed system का मतलब होता है, कि कोई tubing के अंदर कोई सी type का leakage नहीं होना चाहिए, किसी जगे से कोई air बाहर नहीं आने चाहिए, ट्यूब भी अच्छे से check करना है, और ventilator tubing को भी अच्छे से check करना है, कोई भी leakage नहीं होगा, अगर कुछ leakage हुआ, तो आप आपको low pressure alarm आएगा, और अगर tube के अंदर पर problem हो दिये, तो आपका high pressure alarm आएगा, तो इस alarm के बहुती बार question पुचा गया है, कि high pressure alarm है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, और low pressure alarm है, तो क्या ध्यान में रखना है, तो sealed system आपको रखना है, ठीक है, air not lost around with tubing, tubing के अंदर कोई भी intubate है, तो उसका cup pressure आपको continuously check करना है, उसका cup pressure 15-25 mmHg तक भी रखते हैं, आपन जो pressure है, cup का 15-25 mmHg तो वो आपको maintain करके रखना है, और उसको tracheostomy tube है, तो उसको भी आपको अच्छे से check करना है, नेक्स आपन बात करते हैं, prevent high pressure alarm, अगर patient high pressure alarm मारा है, तो आपको द्यारा, परफून सक्सन एज निटे, अगर machine में high pressure alarm मारा है, तो पहले आपको check करना है, कि patient ने tube bite तो नहीं कर रहे है, या इसके जो कारण है, high pressure के कारण जो होते है, patient ने या तो tube को bite करके रखा है, या फि patient के जो respiratory track है, उसमें बहुत ज़्यादा, secretion है, या किसी टाइप का ब्लोकेज है, ब्लोकेज है, अगर patient के से जो resistance आएगा, उसमें कौन सा अलाराम आएगा, high pressure alarm, तो पहले आपको tube bite तो नहीं कर रहा है, बाइट चे करना है, उसके बाद आपको देखना है, उसके बाद resistance कर रहा है, patient breathe ले रहा है, ऐसी condition में तो आपको क्या करना है, अगर आपने जैसे continuous mandatory ventilator लगा रहा है, और patient breathe resistance कर रहा है, तो इसमें आएगा high pressure alarm, और जब ये high pressure alarm आ रहा है, तो आपको muscle relaxation patient को देना है, डोक्टर को concert करके, और देना है, अगर bite कर रहा है, तो bite block लगा सकते हैं, और patient अगर suction है, तो suction कर सकते हैं, चुतर नर्सिंग रहा है, प्रिवेंट लो प्रेशन रहा है, लो प्रेशन के अंदर जब भी होगा, जब या तो patient disconnect हो गया ventilator से, या फिर ट्यूब आउट होगी, दो condition ऐसी होती है, जिसके अंदर ये चीच होता है, तो जब अगर लो प्र प्रेशर अर्म आ रहा है, तो आपको पहले ventilator को पूरा शिक्योरी चेक करना है, ज्यादा हाववव नहीं करना है, डोक्टर इंपाउं करने से, पहले आपको क्या करना है, प्रेशन की ट्यूबिंग को अच्छे से चेक करना है, इसके अपर कुछा गया है, तो इसको ज़् मैं नीड वेंटिलेट मैनुवली इप कोस बाई वेंटिलेटर प्रोब्लम, वेंटिलेटर कोई प्रोब्लम होगे, ठीक है, वो सजी से वेलिवर नहीं कर रहा था, आपको मैनुवली मलब एम्बू बेक से, अटिशियल प्रिथिंग निट से, आपको क्या करना है, उसको मै मैनुवली इप करना है, असेस फोर साइन ओफ रेस्परेटर इंसफिएंसी, एडवेंटिस ब्रीज साउंड, हाइपो वेंटिलेशन, टेकी का आइडिया, मतब ज़्यादा, एडवेंटिस ब्रीज साउंड का मतब की रेस्परेटर की बहुत ज़्यादा आवा जाना, अगर कोई प्रोबलम है तक डॉक्टर को पताना है, चेक पल्स ओक्सुमेटर ब्लॉड गैसे डिटर्मान इफ्यक्टिव और वेंटिलेशन, पल्स ओक्सुमेटर चेक करना है और अब जी चेक करते रहना है, एस तब प्लिस मेंस ओप कम्म्मिनिकेशन, विकास क्लाइंट अब इस दिशाने ना महलता है अर इस सारह से पेशन को समझना है और इस दिशान भी ओसको आपको समझना है क्योंकि आपको समझना है क्योंगी उस दम पेशेंट बोल लई सकता है तो मैं यह भी अपनी नर्समी को बहुत इपर्टर नर्समी एस प्रसिबिलेटी है कम्मिनिकेशन तो इसका भी आप त्यान रखना है प्रोवाइड औरल के शक्षन एल के विटी एस निडेट अकोडिग टू हॉस्पिटल पोलेशी आपको औरल के विट करना है प्रोवाइड ब्रेकर स्टमी के और इसके साथ आपको क्या करना है फीजो थेरेपिस के साथ आपको असे भी कराना है पाटिसपेस विने एस्पेस तो अपने माइंग कर उसको विनिंग मौड लगा कर उसको करने की कोशिस करना है तो वेनिंग मॉड के लिए अपने तो आपको यह सब चीज़ करना होता है तो आपको यह सब चीज़ करना होता है तो इस ट्यान में रखना होता है और जब भी पेशेंट को इंटुबेशन हो रहा है तो मैं अलग से में बता रहा हूं जब भी पेशेंट को positive pressure ventilation जब भी दिया जाता है एकदम से patient का BP fall होता है anesthesia कोई भी दिया उसके बाद भी patient का BP fall होता है और patient को अगर प्रिपेर करके रखना है तो यह question बहुत से बाद पुच्चा है यहने से एक drug देने के बाद भी बीप इंक्रीस होती है और intubation के बाद भी बीप फोल होता है तो वह यह चीज आपके माहिक में क्यान रखना है winning के बारे में hemodiagnumis stable है तो patient को winning कराना है thank you I hope आपको इस topic अच्छा लगे अगर अच्छा लगी यह topic तो please please मैरे इस channel को subscribe करें ताकि मैं आपको ऐसे ही video आगे provide कर सकता हूँ और अगर आपको कोई इस video के अंदर कोई problem है तो आप मुझे comments में लिख सकते हैं मैं इस video को और अच्छा बनाने की कोशिस करूँगा आपके doubt clear करने की कोशिस करूँगा आप personally मेरी id पर message डाल सकते है comment कर सकते है मैं इसका description में आपको बता दूँगा ventilator में इसके टास के related आपको कोई भी question है तो आप मुझे पूछ सकते हैं मेरी comment box में थेंक्यू थेंक्यू थेंक्यू